सुप्रभात वी बच्चों पिछले क्लास में सिर्षक बड़े घर की बेटी के अंत्रगत पाठगत बातों से आपको वगत कराया था आज सिर्षक के अंतिम पाउदान पर हम लोग हैं पाठगत तर्म जो बातें इसमें लिखी गई है उसके संदर्ग की चैचार करते हैं पिछले क्लास में हम नों देखा था कि लाल विहारी और इसकी भावी के बिच्च में जो बाता हो रही है उसे आनंदी और लाल विहारी दोनों अपने के पर व्यतित हैं प्रीत हैं इसके परशात जिस समय लाल विहारी इसले लुकाए आनंदी के दूरा पर खड़ा था उसी समय से कंट सीन भी आखे लाल के बाहर से आए भाई ने देखा तो घिना से आखे फिरली और कत्या कर नि दोनों भाई के विच में एक संपून भ्राति प्रभाव था लेकिन पारवारी थोड़ी सी कहा सुनी के उप्रांत जो रूप था बहुत थोड़ा सा बिभत सुता चला गया आज इस्तिती ऐसी बन पाई कि लाल विहरी आनंदी के दुआर पर तो ख़़ा है चिकर्शी विवां आते हैं लेकिन उनके मन में उस भाई के प्रति आज एक नप्रत का भाव है ग्रिणा का भाव है उन्होंने अपने भाई पर नजर तक भी टालने का प्रयास नहीं कर रह लेकिन अब मन में पच्टा रही थी वह सुभाव से द्यालू थी उसे इसका तरिक भी नध्यान था कि बात इतनी पढ़ जाएगी वह मन में अपने पती पच्वी ला रही थी कि इतने ग्रमक्यों होते हैं जब उसने लाल विहारी के खड़े यह कहते सुना कि अब मैं जात कि द्वार पर है कि ऌउन नै लाल विहारी आनंदी के द्वार खड़ा है और तुनों के भी से जो वाता लाप हुई या बिल्कुल शहीं था कि आनंदी अपने पती शीकिन कंद सींब से लाल विहारी की शिकायत कि लेकिन आज उसके मन में पहशा ताप है दूख है कि मैंने यह करकर करके अच्छा नहीं किया का रफस था वह सुभाव से ध्याली थी उसे इसका तनिक भी ध्यान ना था कि बात इतनी बढ़ जाएगी वो अपने पती पर जुन्जला भी रही थी क्या कि लोगे इतना गरम क्यों हो जाते हैं लाल भिहारी खड़े और कहते सुना कि मैं अब जाता हूं मुझसे जो भी गल्ती हो गई उसे तुम छमा करना इसके परशात आनंदी के मन में उसके प्रती जो थोड़ा सा भी रही सही क्रोध की भाव थे या उसके प्रती अनप्रकार के जो नकारात्मक्ता के भाव थे वे सब धुल गए अब उसमें कुछ रहा नहीं वास्तों में इन सारी बातों को सुनने के परशात आनदी भी रोने लगती है, उसके मन में भी अपने के परशाताप होती है लेकखा का में बताते हैं कि मन का मैल होने के लिए नयन जल से उपिक कोई वस्तु नहीं है वास्तों में अगर मन में कोई भाव कर उसी ताज आए और उसको हम धोने का प्लास करें तो किसी भी प्रिकार के जल से वहाँ अच्छे ढंग से धुल नहीं सकता लेकिन पाशाताप के आशु अगर उस पर गिल गए तो सभाविक है संपु उससे वह धुल जाएगी हमारे मन की विथा पीणा कस्त दुख तकित जो भी है सब समाप्त हो जाएंगे और दयार करुणा के भाव उसके धोने की पशात आएंगे मन आनुनितों प्रसंचित होंगे इसलिए नयन जल्से को क्यों जल्दी को नहीं होता सिकंट को देखर आनंदी ने कहा लाल बाहर खड़े बहुत रूर रहे हैं तो मैं क्या करूं भीदर बुला लो मेली जीव में खाल लगे मैंने कहां से जग्राव जाया वास्तों में आनंदी अपनी की विकार्ट पश्ता रही है वह सिकंट को कह रही है कि आनंदी लाल बहर सिकंट को तुम अंदर गुला लो नहीं लेकिन सिकंट सिंग अभी वी उसी भाव भंगिमा में हैं उन्होंने अस्पस्तु से का कि मैं उसे नहीं गुलाऊंगा पश्ताओगे उन्हें बहुत गिलानी हो गई है ऐसा नहों कि चल भी उस बात का डर था कि घर छोड़ करके कह चला गया तो यह अच्छी बात नहीं है सिकंट सिंग न उठे इतने में लालवहरी ने फिर कहा भावी भया से मेरा प्रणाम कह दो वी मेरा मूह नहीं देखना चाहते इसलिए मैं अपना मूह नहीं दिखाऊंगा स्वाईकुब से अन्तिमाद अपने भावी के पास लालवहरी जाता है और उन्हें कहता है कि भया को मेरा प्रणाम कह दो हम उनके पास नहीं जा सकते क्योंकि उन्होंने मेरे मूंग को नहीं देखने का अपना अडिक बात पर टटिव हुए हैं और मैं अपना मूह इस हालत में कैसे उन्हें दिखाऊंगा इसलिए मेरा परणाम कह दो एक बार तौस्परस्थ है बड़े भाई के प्रती जो सम्मान का भाव है इतना होने के पचाथ भी अभी अस्पर सुपसे दिस्की बोचर हो और यहीं पाव भनमा भी होना चाहिए नहीं और इसके पचाथ लाल विहारी इतना कहकर लोट पड़ा शिक्रता से दरवाजी को रपढ़ा अंत में आनुंदिक कमरे से बाहर निकली उसका हाथ पकड़ लिया लाल विहारी ने पीछे मूल कर देखा और आँखों में आसु बहर कर बोला मुझे जाने दो स्वाइक उसे लाल विहारी तिवर्ता के साथ घर से बाहर जाने ही वाला था कि आनुंदी लपकर करके उसके हाथ को पकड़ लेती है कुछ यह मुल कर वह देखता है उसके आकर में आसी आसु भरे वियते कहा जा रहे हो आनुंदी ने जब उ यह संकेत लिया कि जहां कोई मेरा मुझे आप सुचिए को कौन आदमी है इस अंसार में कि जीवित है उसका कोई मुझे ना देखे मैंनों प्लान थे हम किसी का मुझे नहीं देखते यह बात विकुला सबस्त है कि यह बात उसको अंतर से चुल ले थी जिसे वह काफी व्यत है मान मर्यादा आदर्स इसके रग रग में दोड़ते हैं उन्होंने एक सोगन सपत कफम देदी एक कदम भी तुमको आगी नहीं पढ़ना है जब तक मुझे यहना मालूम हो जाए कि भया का मन में इस दब से साफ हो गया तब तक मैं इस भैर में करा की ना दूंगा लेकि लाल भाई भी अपने भाई से बहुत प्रेम करते थे आजे उन्होंने कहा कि मन में मिले प्रती अगर किसी प्रिकार का दूंभावना है उस घर में रहान नहीं जाएगा लेकिन अगर उनक्या मन साप जाएगा तो फिर हम निशीत उपसे इक साफ रहेंगे शिक कंडश्री क काहिदा भी पिगला उन्होंने बाहर आकर लाल भाई को गलेस लगा लिया दोनों भाई खुब खुट खुट कर रोए लाल भाई निस सकते लिए कहा अब कभी मत कहिएगा कि तुम्हारा मुह ना देखूंगा इसके सिवाप जो तंड़ देंगे मैं सहसे स्वीतार करेंगा लेकिन इस प्रकार की मन को विथित केने वाली बात आप कभी नहीं कहिएगा शिकंठ ने कामते विश्वा में कहा ललू इन बातों को बिल जाओ इस स्वार चाहेगा तो फिर ऐसा अवसार नहीं आएगा बिल मादाव सिंह बाहर से आ रहे थे दोनों भाईयों को गले मिलते देकर आनल से प्लकी थो गया गोल उठे बड़े घर की बेटियां ऐसी होती हैं बिगड़ता हुआ काम बना लेनी हैं स्वार खुप से शिकान सिंह से यह आश्वार सुन बिलकुल मिल गया अब ऐसा कभी नहीं होगा इस वार हम दोनों के विश्मिश प्रकाय की संभावन आगम नहीं आने देंगे काफी प्रसंचित हुए और दूंके मुंसे एक ही आवाज आए बड़े घर की बेटियां ऐसी नहीं है वास्ताव में सुवी में ही लेखक्त ने जिस भाव भामिमा के साथ बड़े घर की बेटिसे सक्का चैन किया था उसका निशित उसे सभी जगा प्रमान मिलता चला गया गाव में जिसने यह दितान सुना उसीने इन बातों को सब्दों में आनंदी की बेटियां है सीम होती है और आनंदी वास्तों में बड़े घर की होने का प्रमान हर जगह प्रस्तुत करकर के यह एक शिक्षा दी है कि परिवार में समाज में अगर इस प्रकार का व्योहार आचड़ करें तो हर हाल में पुरा का पुरा घर परिवार सुक्ष सम्झिदी सांधी से बढ़ना आएगा तो आज के लिए लाहिं इसके प्रस्ता आपको पहुत अधिया बाले